चुन विश्ट चप्डिस हंटा में हाइस्ट बारिष रिपोर्ट हुआ कुरापूर डिस्टिक्स में हाइस्ट बारिष हुआ बंधु गाहों में 76.0 mm और कंदमाल डिस्टिक्स का जीऊदाइगरी में 65.4 mm नोपरा डिस्टिक्स का खोरियार 50.6 mm तन्दबल निस्टिस का फूल बानी 41.2 बिलिमिटर माक्सिम टेंपरेचर सभी जागा में आभी 40 से निचे आ गिया है हाइस्ट माक्सिम था धेनकेनाल परलेखा मुंडी 38.0 बिलिमिटर भोवनेश्टर सीटी में था 37.3 बिलिमिटर अभी हमारा सीजनल रेंफ़ल जो है 1 जून से आज 17 जून तक टोटल रेंफ़ल हुआ है 33.7 इस चमाई तक शाहविक होता है 93.2 बिलिमिटर 64 परसेंट कम है पर अभी हमारा पिसले दो दिन में एफिशेंट से रेडियूस हुआ है 15 जून तक हमारा एफिशेंट से था 73, more than 73 परसेंट अभी पिसले दो दिन में रेडियूस हो करके 64 परसेंट है और अभी आगला 5 दिन का जो फोरकास्ट हमारा है hours नेस्ट 24 परसेंट इंक्टर इशेंटर का डिस्टिक्स में बेनी प्लेस्स में थांदर स्टम का साथ बारिश होने का चांस से सहे कोस्तल विश्य में भी कुस-कुस थानपार बारिश थांडरस्टाम का साथ होने का चांसिस है हेवी रेंफ़ाल भी एक दो जागा में हो सकता है थांडरस्टाम का साथ चाजपूर, धेनकनाल, केंज़र, कोटोप, नवयगर ये शब दिस्टिक्स का अंदर में जादा चांसिस है थांडरस्टाम लाइटिनिंग का वर्निंग है फिर अगला चार दिन में 18th, 19th, 20th, 21st में नौर्थी इंट्रिशा का डिस्टिक्स में बाकी डिस्टिक्स में कुस-कुस थाना पर 19th में इंट्रिशा में में बिस्टिक्स में कुस-कुस थाना पर 20th में शाभी डिस्टिक्स में में बिस्टिक्स में और भोबनेशा सीटी में अभी आज जनरेवी क्लावडी स्काई एक दो स्पेल स्टांडर स्टम का साथ बारिश होनेखा चांसेश है मौन्सोन का जो पोग्रेस है पिछले चुप्रिश गोंटा में मौन्सोन अभी आज पोग्रेस उरिशा में नहीं हुआ है और अगला तीन दिन का अंदर और भी कुछ पोग्रेस कर सकता है